हेलो फ्रेंड, trouser design बनाने के लिए हमने एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई फ्रेंड हमें साढ़े बारह इंच लेनी है और कपड़े की चौड़ाई आप अपने साइज के अनुसार लेंगे, यानी कि जितना चौड़ा आपका ट्राउज़र होगा उतना चौड़ा आपको कपड़ा लेना है। कपड़े के पीछे इस्त्री की सहायता से हमें ऐसे बकरम को चिपका देना है और कपड़े को दोनों साइड से हमें ऐसे तिरछी में फोल्ड कर लेना है। तिरछी में कपड़े को ऐसे फोल्ड करने के बाद हम इसे परफेक्ट शेप में बैठा लेंगे और इसे सीधा करेंगे। तो ये देखिए कपड़े को ऐसे आपको सीधा कर लेना है और स्केल की सहायता से अब हमें कपड़े के ऊपर लाइन अप करना है। तो ये देखिए यहाँ पर हम तिरछी में दो लाइन को ऐसे लाइन अप करेंगे। दो लाइन को आपको लाइन अप करना है एक साइड में, जितना स्केल का चौड़ाई है उतना ही चौड़ाई हमें लेना है। इस साइड में लाइन अप करने के बाद अब हमें यहाँ नीचे की साइड से तीन लाइन को लाइन अप करना है। कपड़े पे एक साइड में ऐसे लाइन अप करने के बाद दूसरे साइड में भी सेम पैटर्न में हम लाइन अप कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड में हमने ऐसे लाइन अप कर लिया है। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हमें कपड़े के ऊपर सिलाई चलानी है। तो पहले हम किनारे की साइड में यहाँ पर सिलाई चलाएंगे। ये देखिए जिस शेप में हमारा कपड़ा है बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा लाइनअप है बिल्कुल उसी शेप में सिलाई चलानी है, लेकिन उससे पहले फ्रेंड हमें कपड़े को उल्टा करना है और एक्स्ट्रा कपड़े को हमें पीछे की साइड से ऐसे कट कर देना है। एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट करने के बाद अब हम कपड़े को सीधा करेंगे और जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम दूसरे कलर के धागे से ऐसे सिलाई चला लेंगे। डिजाइन के ऊपर सिलाई चलाने के बाद अब हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाने के बाद अब हम यहाँ से डेढ़ इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे और स्केल की सहायता से लाइन अप कर लेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हमें नीचे की साइड से यहाँ से चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है और इसे स्केल की सहायता से हमें तिरछी में ऐसे लाइन अप करना है। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ऊपर की साइड में हमें यहाँ से कट करना है, फिर यहाँ से कट करना है।
तो ये देखिए, डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद आपके डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। इस डिज़ाइन को आप ट्राउज़र में भी बना सकते हैं और स्लीव्स में भी बना सकते हैं। मैं इस डिज़ाइन को ट्राउज़र में बना रही हूँ। तो ये रहा मेरा ट्राउज़र का कपड़ा। ट्राउज़र के कपड़े पे हम इस डिज़ाइन को उल्टा करके ऐसे लगाएंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमने डिज़ाइन की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। सिलाई के हल्के से बगल में हम ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करेंगे। जिस शेप में डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है। डिज़ाइन को इस तरीके से सीधा करने के बाद अब हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए हमने इस्त्री कर लिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलानी है, जिससे हमारा दोनों कपड़ा एक दूसरे में अच्छे से ज्वाइंट हो जाएगा। जिस शेप में डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस डिज़ाइन में हमें एक और डिज़ाइन को ऐड करना है। तो उसके लिए हमें ऐसे ढेर सारे कपड़े की कटिंग कर लेनी है। कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई हमने सात इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने चार इंच दो पॉइंट ली है। सेम साइज का हमें सारा कपड़ा लेना है। अब हम एक कागज़ लेंगे। कागज़ की लंबाई आठ इंच है और चौड़ाई साढ़े नौ इंच है। कागज़ के ऊपर हम इस कपड़े को ऐसे तिरछी में लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें दूसरे साइड में भी तिरछी में कपड़े को ऐसे लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड आपको एक के ऊपर एक कपड़े को लगाते जाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं।
अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, एक के ऊपर एक कपड़े को ऐसे लगाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इस डिज़ाइन को ट्राउज़र के डिज़ाइन में ऐसे ज्वाइंट करना है। ये देखिए, दोनों डिज़ाइन को आपको ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाना है। दोनों डिज़ाइन को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते हुए अब हम डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चलाएंगे। यहाँ पर हमें धागे को कट कर लेना है, यहीं तक हमें सिलाई चलानी है। दूसरे साइड में भी डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमने सिलाई चलाकर डिज़ाइन को ज्वाइंट कर लिया है। यहाँ से धागे को कट करने के बाद अब स्केल की सहायता से यहाँ पर हम एक बराबर में लाइन अप करेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम इस लाइन के ऊपर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है और जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद हमें एक लंबा सा बकरम कपड़े पे ऐसे चिपका लेना है। बकरम की चौड़ाई तीन इंच है। कपड़े पे बकरम को ऐसे चिपकाने के बाद हम इस कपड़े को डिजाइन के नीचे यहाँ पर लगाएंगे। इसे अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम इसके ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से डिजाइन में आप चौड़ी पट्टी का बॉर्डर इजीली लगा सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हमें डिजाइन में बटन को लगाना है। तो फ्रेंड, हमने मार्केट जैसा बटन बनाने के लिए शर्ट का बटन लिया है। इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे। धागे की मदद से हम कपड़े को अच्छे से लॉक कर देंगे। अब हमें यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। सुई धागा की मदद से हमें डिजाइन में यहाँ पर बटन लगाना है और एक नीचे की साइड में लगाना है। तो ये देखिए, सारे लाइन के ऊपर हमने मोती को लगाया है और यहाँ पर हमने बटन को लगाया है, जिससे हमारा डिजाइन और भी सुंदर लग रहा है। डिजाइन के पीछे की साइड से हम कागज़ को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड, आपको हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इसकी सिलाई करने के बाद आपका ट्राउज़र या sleeves design कुछ इस तरीके का दिखेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching.